Hello everyone, welcome to English for all. आज हम लोग पढ़ेंगे मनी। इस poem को लिखा था wh davies ने। दोस्तों, इस पूरी poem को मैं लाइन बाय लाइन समझाऊंगा आपको और बहुत ही इजी लैंग्वेज में समझाऊंगा। तो चलिए poem को शुरू करते हैं और बहुत आसानी से आपको पूरी poem समझ में आ जाएगी। When I had money, money, oh, I knew no joy till I went poor. Poet बोलता है कि जब मेरे पास पैसा था तब मैं खुश नहीं रहता था, मुझे पता ही नहीं था कि हैप्पीनेस किसे कहते हैं, लेकिन जब मैं गरीब हो गया तब मुझे खुशी मिली। दोस्तों, होता क्या है कि जब हमारे पास पैसे होते हैं तो हम लोग पैसे के पीछे और ज़्यादा भागने लगते हैं और खुशियाँ पीछे छूट जाती हैं। सारा टाइम, सारा एफर्ट हमारा पैसा कमाने में निकल जाता है और हमें पता ही नहीं होता कि फीलिंग्स क्या होती हैं, हैप्पीनेस किसे कहते हैं। पूरा एफर्ट हमारा गोल्स और टारगेट को अचीव करने में लगा रहता है। तो पोएट भी यही बोल रहा है कि जब मेरे पास पैसा था तब मुझे पता ही नहीं था कि हैप्पीनेस क्या होती है, लेकिन जब मेरे पास से पैसा चला गया तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि खुशियाँ क्या होती हैं। For many a false man as a friend came knocking all day at my door. Poet कहता है कि जब मेरे पास पैसा था तब मेरे आसपास दोस्त तो थे, लेकिन वो सभी दोस्त नकली थे। उन्हें मेरे पैसे से दोस्ती थी। वो सब मेरे दोस्त इसलिए थे क्योंकि मेरे पास पैसा था, उन्हें मेरे पैसे से दोस्ती थी। Then felt I like a child that holds a trumpet that he must not blow. Because a man is dead, I dared not speak to let this false world know. Poet कहता है कि अब मैं इस नकली दुनिया से, इस फेक वर्ल्ड से अपने पैसे को छुपाऊंगा। मेरे पास पैसा तो है, लेकिन मैं ऐसा दिखाऊंगा जैसे कि मैं बहुत गरीब हूँ। और मेरे लिए ये कर पाना बिल्कुल ऐसा होगा जैसे मान लो एक बच्चे को बाजा दे दिया हो और उसे मना किया गया हो कि तुम बाजा मत बजाओ क्योंकि किसी की मौत हो गई है। ट्रम्पेट इसे बोलते हैं। अगर आप बच्चे को ट्रम्पेट दोगे, बाजा दोगे, तो वो बजाने लगेगा। तो पोएट अपनी कंडीशन को एक बच्चे के साथ कंपेयर कर रहे हैं कि उस बच्चे के हाथ में ट्रम्पेट तो है, लेकिन वो बच्चा बाजे को बजा नहीं सकता क्योंकि किसी की मौत हो गई है। इसी तरह पोएट के पास पैसा तो है, लेकिन वो बता नहीं सकता कि उसके पास पैसा है, क्योंकि उसके नकली दोस्त पैसे की वजह से ही उसके आगे पीछे घूमते हैं। पोएट अपने पैसे को फेक वर्ल्ड से छुपाना चाहता है। I hope यहाँ तक क्लियर है। Much have I thought of life and seen how poor man's hearts are ever light.
पोएट बोलता है कि मैं अपने एक्सपीरियंस से ये कह सकता हूँ कि गरीब लोगों का दिल बहुत ही हल्का होता है। मैंने ज़िंदगी में जो कुछ भी समझा है, सीखा है, देखा है, उसके हिसाब से मैं ये कह सकता हूँ कि गरीब लोगों का दिल बहुत हल्का होता है। गरीब लोगों की ज़िंदगी में सेटिस्फैक्शन होता है, जबकि अमीर लोग हर टाइम अपनी वेल्थ को और भी ज़्यादा बढ़ाने में लगे रहते हैं। गरीब लोगों की ज़िंदगी में हाई एक्सपेक्टेशंस नहीं होती, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी में सेटिस्फैक्शन होती है। And how their wives do hum like bees about their work from morn till night. दोस्तों यहाँ पर मॉर्निंग को शॉर्ट करके लिख रखा है इन्होंने मॉर्न। मॉर्न का मतलब है मॉर्निंग। तो पोएट बोल रहा है कि गरीब लोगों की वाइफ्स सुबह से लेकर रात तक काम करने में बिजी रहती हैं और अपने हस्बैंड्स का साथ निभाती हैं। So when I hear these poor ones laugh and see the rich ones coldly frown, poor man, think I need not go up so much as rich man should come down. Poet कहता है कि अमीर लोग अनसेटिस्फाइड हैं अपनी ज़िंदगियों से, बड़ा फ्रस्ट्रेटेड हैं वो, जबकि जो गरीब लोग हैं वो लोग सेटिस्फाइड हैं और इसी वजह से एक गरीब को अमीर बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। गरीब भी क्या होता है, अमीर बनना चाहता है, लेकिन पोएट कहता है कि कोई ज़रूरत नहीं है, इतनी कोई ज़रूरत नहीं है गरीब को अमीर बनने की, बल्कि अमीर इंसान को गरीब बनने की ज़रूरत है ताकि अमीर इंसान को पता लगे कि हैप्पीनेस किसे कहते हैं। दोस्तों अमीर लोग हमेशा अपने टारगेट्स पर, अपने गोल्स पर उलझे रहते हैं। छोटी-छोटी चीज़ों को वो लोग एंजॉय नहीं कर पाते। लेकिन दूसरी तरफ गरीब की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती, गरीब अपनी कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेता है और सेटिस्फाइड हो जाता है। लेकिन अमीर इंसान कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होता। अगर उसके पास 100 करोड़ रुपया है ना, तो वो सोचेगा कि मैं 200 करोड़ कमाऊं, मेरे पास 200 करोड़ आ जाए। जब 200 करोड़ आएगा तो वो सोचेगा कि 400 करोड़ बनाऊं इसका मैं। इसी वजह से गरीब लोगों को अमीर बनने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अमीर लोगों को पैसे को थोड़ा साइड में रखकर गरीब बनकर एक्सपीरियंस करना चाहिए ताकि उन्हें पता लगे कि हैप्पीनेस क्या होती है, सेटिस्फैक्शन क्या होती है। When I had money, money, oh, my many friends proved all untrue. But now I have no money, oh, my friends are real, though very few. Poet कहता है कि जब मेरे पास पैसा था तब मेरे पास बहुत सारे फ्रेंड्स तो थे, लेकिन वो सभी फ्रेंड्स फेक थे, नकली थे। और अब मेरे पास पैसा नहीं है। पैसा नहीं है तो दोस्त भी कम है मेरे, लेकिन जो कम दोस्त हैं ना वो लॉयल हैं, वो दोस्त सच्चे हैं।
तो चाहे कम दोस्त हों आपके, लेकिन लॉयल होने चाहिए, अच्छे होने चाहिए। दोस्तों, मैंने कोशिश करी है आपको आसान से आसान लैंग्वेज में पूरी poem समझाने की। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड class 12 के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों का english का सिलेबस मैं कवर कर रहा हूँ। अभी जो आपकी स्क्रीन पर प्लेलिस्ट आ रही है, इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करके आपको सभी वीडियोस बहुत जल्द मिल जाएंगी। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।